हेलो नमस्कार, very good morning to all of you मेरे दोस्तों। मैं शांतनु शुक्ला आप सभी दोस्तों का बैंकर्स अड्डा डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल adda247 पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग दोस्तों अपनी इस फाउंडेशन क्लास, maths फाउंडेशन की जो क्लासेस चल रही हैं हमारी, इसमें ओवरऑल हम लोग अगर ध्यान से देखें तो ओवरऑल 25वां दिन है इस पर्टिकुलर बैच का, जिस पर्टिकुलर जिस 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 दिन हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं mixture and alligation का थर्ड पार्ट। शुरुआत के दो लेक्चर को देखा जाए तो पहले लेक्चर में हमने टाइप वन की चर्चा की। टाइप वन वो टाइप होता है जिसमें किसी एक पर्टिकुलर लिक्विड को कांस्टेंट रख के दूसरे लिक्विड में चेंज किया जाता है। यानी कि अगर mixture दिया गया और उसमें खाली आपके सामने mixture दिया गया और उसमें आपके दो कंपोनेंट हैं, किसी एक को कांस्टेंट रखा दूसरे में आपने चेंज किया तो वो रहा। अब उसके बाद हम लोग आ गए भाई इस टाइप टू, जहां पे रिप्लेसमेंट वाली बात होती है। रिप्लेस किया जाता है किसी पर्टिकुलर mixture है आपका, उसमें से कुछ मात्रा आपने निकाली और कोई एक अलग लिक्विड आपने मिला दिया, तो ये हमारा रिप्लेसमेंट वाला प्रोसेस होता है। ये हम लोगों ने एक्चुअल में टाइप टू में देखा। फिर टाइप टू में टाइप थ्री, मतलब लेक्चर टू में ही, क्लास टू में ही हम लोगों ने टाइप थ्री देखी, जिसमें यह था कि किसी पर्टिकुलर लिक्विड को दो तीन बार रिप्लेस किया जाए। Mixture आपने कुछ कोई लिक्विड लिया, सपोज प्योर मिल्क है, उसमें आपने मिल्क निकाला, वाटर मिला दिया, फिर ये प्रोसेस दो तीन बार और रिपीट किया, तो ये हमारी थर्ड कैटेगरी, इसकी भी चर्चा हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में की। मेरे दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे Alligation क्या होता है, Alligation कैसे अप्लाई करते हैं, Alligation किन जगहों पे अप्लाई कर सकते हैं, इसका हम लोग डिस्कशन करेंगे। फिर कल हम mixture Alligation का चौथा लेक्चर करेंगे, जिसमें हम लोग रैंडम मिसलेनियस प्रॉब्लम वहां पे डिस्कस करेंगे। वो रैपिड फायर टाइप में होगा, जहां पे हम अब तक इस तीन इस ये तीसरा जो लेक्चर है, इस यहां तक करते करते हम लोग कंसेप्ट अपने सारे समझ जाएंगे। फिर वो रैंडम क्वेश्चंस जिसमें आपको लगे कि यार किस पैटर्न में जा रहा है, किस पैटर्न का है ये सवाल, किस टाइप का सवाल है, ये पहचानने में जो आपको दिक्कत हो, वो आपका रैंडम क्वेश्चन कल डिस्कस होगा। तो सेशन स्टार्ट करने से पहले आपसे बस इतना करना है दोस्तों कि आप इस पर्टिकुलर सेशन को शेयर करें, मैक्सिमम शेयर करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। ठीक है भाई, स्टार्ट करने यहाँ पे हम चल रहे हैं, राइट। साथ ही साथ एक और रिमाइंडर आपके सामने, ये बात ध्यान रखें दोस्तों, रिमाइंडर ये है कि आपका दक्ष बैच स्टार्ट हो रहा है आज से। ठीक है, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत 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 सारे मतलब बहुत बड़ी संख्या में बच्चों ने इसमें एडमिशन ले लिया है। अगर अभी तक आप लोगों ने दोस्तों नहीं लिया है तो आप लोग को भी इसको जरूर एक बार एनरोल कराना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर adda247 के ऐप के माध्यम से आप परचेज कर सकते हैं। प्राइस ज़्यादा नहीं है। 27 अप्रैल यानी आज शाम पाँच बजे से क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, पाँच से साढ़े छः, डेढ़ डेढ़ घंटे की टोटल क्लासेस हैं दोस्तों, ये हम आपको बता दें। ठीक है भाई, और साथ ही साथ प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों एग्जाम कवर किए जा रहे हैं, प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों एग्जाम कवर किए जाएंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। तो आज से स्टार्ट हो रहा है बैच, तो बहुत कम वक्त बचा हुआ है, ये बात ध्यान रखें। तो जल्दी से जल्दी आप लोग बिल्कुल बिना वक्त गवाए हुए आप इसमें एनरोल कराएं, क्योंकि वक्त बहुत कम बचा, कुछ घंटे आपके पास इस समय बचे हुए हैं। ठीक है, कुछ घंटे आपके सामने बचे हुए हैं।
स्टार्ट किया जाए भाई, सेशन स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। अब हम लोग Alligation सीखने वाले हैं। अच्छा, उससे पहले हम जाने से पहले आपको एक ये होमवर्क का जो क्वेश्चन दिया था मैंने, इस होमवर्क वाले क्वेश्चन का जरा आंसर आप सारे लोग बता दें। ये होमवर्क वाला क्वेश्चन है, आप इसका आंसर जल्दी फटाफट से बता दो, ठीक है भाई। बाकी हम सॉल्व कर दे रहे हैं। देखो होता क्या है कि एक बात हमेशा ध्यान रखना, अगर आपके पास सपोज, सपोज ये ध्यान रखें आप लोग कि अगर आपके पास प्योर मिल्क भरा हुआ है, ठीक है, आपके पास क्या है दोस्तों, प्योर मिल्क, ध्यान से समझना। तो आप जब मिल्क खरीदोगे तो कॉस्ट प्राइस तो आपकी मिल्क की ही लगेगी, कॉस्ट प्राइस तो आपकी मिल्क की ही लगेगी। आपने क्या किया, इसमें ऊपर से आपने पानी मिला दिया, सही है भाई। आपने क्या किया, इसमें थोड़ा सा आपने पानी मिला दिया, क्लियर। प्योर मिल्क था नीचे, आपने इसमें वाटर मिला दिया। और आपसे हम पूछ रहे हैं कि आपने इसको कॉस्ट प्राइस पर बेच दिया, आपने किस पे बेच दिया, कॉस्ट प्राइस पे बेच दिया। तो बताइए इसको कितने परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है भाई, कितने परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। तो ध्यान रखा जाए, अगर दूध में पानी मिला करके कॉस्ट प्राइस पे कभी बेचा जाता है, ये बात सुनना ध्यान से, कि जब दूध और पानी मिला करके कॉस्ट प्राइस पर बेचा जाता है तो पानी की कॉस्ट, पानी के लिए कॉस्ट नहीं लगती, हमेशा कॉस्ट किसके लिए लगती है, दूध के लिए। और आप सबको पता है कि जो प्रॉफिट परसेंटेज होता है हमारा, वो क्या होता है, profit upon cost price multiplied by hundred, यही होता है। अब आप ये बताएं कि दूध में पानी मिला करके जब बेच रहे हो तो उसमें प्रॉफिट आपका कितना होगा। भाई जितना हिस्सा आपने पानी मिलाया है वही तो हमारा प्रॉफिट होगा। तो आप ऊपर प्रॉफिट की जगह पे क्या लिख सकते हैं, वाटर। भाई जितना आपने पानी मिलाया वही तो हमारा वाटर है, और डिवाइड बाय दोस्तों कॉस्ट प्राइस जितना आपका प्योर मिल्क है, क्योंकि प्योर मिल्क जो है मेरे दोस्तों यही तो हमारा कॉस्ट होगा, क्योंकि इसके लिए हमने हमने पे किया है, प्योर मिल्क के लिए हमने पे किया है, और देन मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, यही रहा हमारा प्रॉफिट परसेंटेज मेरे दोस्तों। तो हम कह सकते हैं profit percentage equal to water upon pure milk multiplied by hundred. ये नोट पॉइंट करके लिखें दोस्तों ध्यान से, आगे ज्यादा दिमाग मत लगाना कभी भी, बस इतना समझ लो कि अगर दूध में पानी मिला करके उसको कॉस्ट प्राइस पे बेचा जा रहा है तो ऐसी कंडीशन में जो प्रॉफिट होगा वो वाटर की quantity divide by pure milk की क्वांटिटी मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। बस इतना आपको देखना था और तुरंत के तुरंत आपने यहाँ पे आंसर बता दिया, ठीक है भाई। फटाक से आपने इसका आंसर बता दिया। पानी आपने कितना मिलाया है, छह लीटर आपने क्या मिलाया, milk man mixes six litre of free tap, तो छह उसने पानी मिलाया है। और उसके बाद ध्यान से देखिए, tap of water with twenty litres of pure milk, बीस लीटर प्योर मिल्क है, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड कर दिया, बीस पंचे सौ, छह पंचे तीस परसेंट, तीस परसेंट आपका आंसर आ गया। बाकी जो वैल्यूज दी गई हैं अट्ठाईस रुपए पर लीटर, वो सब कोई जरूरत नहीं, उस सबकी ध्यान रखिएगा। वहां पे अट्ठाईस लो, चाहे दो सौ अस्सी लो, चाहे तीन सौ अस्सी लो, चाहे एक सौ पचास लो, जो मर्जी वो लो, आपका परसेंटेज यही आएगा ओवरऑल। क्लियर इतना सही है इतना दोस्तों, ठीक है।
चलो आगे बढ़ा जाए। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों Alligation की। अब Alligation क्या होता है पहले वो समझ लो, ठीक है भाई। फाउंडेशन क्लासेस हैं, हम आपके बेसिक से ही स्ट्रांग, आपका बेसिक से स्ट्रांग करेंगे। देखो होता क्या है दोस्त, सपोज आप किसी दुकान पे गए, ठीक है, एक बात ध्यान से समझना, और हमने कहा कि एक आदमी के पास, एक आदमी दुकानदार है और उसके पास चावल है कुछ, ठीक है, उसके पास एक किलोग्राम चावल है, एक किलोग्राम चावल है, ठीक है, और इस एक किलोग्राम चावल की जो कॉस्ट है मेरे दोस्तों वो हमने कह दिया रुपीज एक्स पर किलोग्राम, ऐसे मैंने कह दिया। अच्छा, उसके पास दूसरी वेराइटी का भी चावल है, उसकी मात्रा हम कह दे रहे हैं बी किलोग्राम है, ठीक है, और उसकी रेट जो है उसका दोस्तों वो वाई रुपीज, वाई रुपए दोस्तों पर किलोग्राम, ये आपको पता चल गया। मतलब मैंने बता दिया आपसे कि उसके पास दो वेराइटी के वाई रुपए पर किलोग्राम, उसके पास दो अलग-अलग वेराइटी के चावल हैं, अलग-अलग मात्राएं हैं, ए किलोग्राम बी किलोग्राम, अलग-अलग इनका रेट है। अब हमने कहा कि अगर इसको मिला करके बेचें, अगर वो इसको मिला करके बेचे तब क्या होगा, जरा वो देखो ध्यान से। अगर ये मेरे दोस्तों, ठीक है भाई, अगर इसको हम मिला करके बेचें तो क्या होगा, जरा वो ध्यान से देखो। ठीक, हमने क्या कर दिया, इसको मिक्स कर दिया। अगर मिक्स कर दिया तो प्राइस कितनी हो गई, ए प्लस बी हो गई। अगर मिक्स कर दिया हमने तो इसकी प्राइस, मतलब इसकी प्राइस कह रहे हैं, क्वांटिटी कितनी हो गई, ए प्लस बी, और हम कह रहे हैं mixture की जो हमारी प्राइस है उसको हमने कह दिया जेड पर किलोग्राम, ठीक है भाई, जेड रुपए पर किलोग्राम। अब पूरी कहानी फिर से समझ लो। एक आदमी के पास सपोज किसी एक अलग टाइप का एक किलोग्राम मतलब कुछ मात्रा का चावल था, दूसरे उसी आदमी के पास दूसरी मात्रा का कुछ चावल था, अलग अलग रेट हमने बताया एक्स वाई, और अगर उसने मिला दिया दोनों को तो जो mixture बनेगा उसका अलग ही रेट होगा जेड। ये कहानी भी क्लियर रही। अगर हम इसको इक्वल करें तो जरा ये बताओ, अगर सपोज आप दुकान पे जाते हो और एक किलोग्राम जो चावल है उसी को पूरा खरीदना चाहते हो तो आपको कितना पे करना पड़ेगा? अगर एक किलोग्राम की कीमत एक सौ रुपए है तो एक किलोग्राम पूरी कीमत कितनी हो जाएगी, आप कहोगे ना ए इंटू एक्स, ठीक है इतना। अच्छा, अगर आप पूरा बी वाला दूसरा वाला जो टाइप है उसको खरीदना चाहें तो आपको कितना पे करना पड़ेगा, आप कहोगे बी इंटू वाई, ठीक है। अगर अगर आप पूरा खरीदना चाहें तो आपको इतने रुपए पे करने पड़ेंगे ना, A X plus B Y, यही तो है, इतना ही पे करना पड़ेगा। अच्छा, इस लिहाज से अगर देखें जब मिला दिया गया है तब अगर आप परचेज करना चाहें तो आपको क्या करना पड़ेगा, ए प्लस बी और मल्टीप्लाइड बाई जेड रुपए पर किलोग्राम, और ये दोनों आपस में क्या है दोस्तों, बराबर हैं। थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो इसको, आप लिखोगे A X plus B Y और बराबर यहां पे लिख दिया ए जेड और प्लस बी जेड। यहां पे अगर हम इस साइड ला करके दोस्तों कॉमन लें, ए कॉमन ले लिया तो मैंने मिल गया एक्स माइनस जेड, और उधर जा करके बी कॉमन ले लिया तो मिल गया हमें जेड माइनस वाई, यानी हम लिख सकते हैं ए अपॉन बी बराबर Z minus Y upon X minus Z. दोस्तों ध्यान रखें, बस यही चीज आपको समझना है, लेकिन बस इस तरीके से सॉल्व नहीं करना है। करना यही है लेकिन आपको इस तरीके से सॉल्व नहीं करना, बस इतना समझ लीजिए आप।
आपको एक चीज पता चल गई, ए अपॉन बी क्या है भाई, ए अपॉन बी क्या है, ये ये ए और बी है क्या भाई? आपने कहा क्वांटिटीज हैं ये, इनकी दोस्तों क्या है, मात्राएँ हैं कि ए किलोग्राम बी किलोग्राम, ये इनकी मात्राएँ हैं। इनका अनुपात कितने किसके बराबर है, इनके डिफरेंस के बराबर है। देखो एक बार आपने z माइनस वाई लिखा और एक बार आपने x माइनस जेड लिखा, यानी कि जो रेशियो हमें लास्ट में मिलेगा, लास्ट में दोस्तों हमें जो रेशियो मिलेगा वो क्वांटिटी, वो क्या, किस चीज का रेशियो होगा, इनकी मात्राओं का अनुपात होगा, जो कि इनकी जो प्राइसेस दी जा रही हैं उसके बराबर मेरे दोस्तों होगा। ये कहानी भी क्लियर रही, डन रहा, इतना क्लियर, क्लियर हो गया भाई, ठीक है। हाँ बेटे, दक्ष बैच में पीडीएफ जो मिलेगी आपको वो बाइलिंगुअल मिलेगी, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन रहेंगे, जैसा आप लोग देखते हो हमेशा, हमेशा यही तो देखते हो कि हिंदी में भी क्वेश्चन रहता है, इंग्लिश में भी क्वेश्चन रहता है, ठीक है भाई, बस यही रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन, ठीक। हाँ हाँ बिल्कुल अनुष्का चौहान, ठीक है, ठीक है। आप बेटे दक्ष बैच ज्वाइन कर लो, उसमें आपको सारी चीजें मिलेंगी हिंदी इंग्लिश दोनों में, ठीक है। इतनी कहानी क्लियर हो गई, डन। आज से स्टार्ट हो रहा है बैच, ये बात ध्यान रखिएगा, शाम को तो बहुत कम घंटे आपके पास बचे हैं, you should go for it, ठीक है। यहां तक कहानी क्लियर। अब हम लोग इस तरीके से करेंगे नहीं, अगर मुझे Alligation अप्लाई करना है तो हम क्या करेंगे, हम देख रहे हैं मेरे भाई कि एक वैरायटी का चावल जिसमें आपको बताया गया उसकी कीमत कितनी है एक्स रुपए पर किलोग्राम, और दूसरी वैरायटी का चावल जिसकी कीमत कितनी है वाई रुपए पर किलोग्राम, यही तो है, ऐसे ही आपको दिया गया। और mixture जो है उसकी कीमत कितनी है जेड रुपए पर किलोग्राम। अब आपको क्या करना है, बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू घटाना है। तो हम अगर मान के चलें कि चलो हमारा एक्स जो है वो जेड से बड़ा है, तो आप लिखेंगे एक्स माइनस जेड, और यहां पे कह दें अगर यहां पे कि अगर भाई एक्स बड़ा है तो वाई हमारा छोटा होगा, जेड में वाई घटाओगे आप कह दोगे जेड माइनस वाई, और इनकी मात्राएं आपको बताई गई थी ए किलोग्राम और बी किलोग्राम। लास्ट में हमारे पास जो ये रेशियो निकल के आया है वो किसका रेशियो होगा भाई, क्वांटिटीज, इनकी मात्राओं का अनुपात होगा। तो अब आप लिख सकते हैं A upon B equal to कितना, Z minus Y upon X minus Z. यही रहा मेरे दोस्तों आपका आंसर। तो ये हमारा एक तरीके से मैंने आपको बताया यहाँ पे कि Alligation वर्क कैसे करता है, क्यों हम यही चीज अप्लाई करते हैं, ये सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पे बताई दोस्तों। तो आपको समझ आ गया होगा कि बस आपको यही फोकस करना है। ये बात ध्यान रखना कि कभी भी आपको ये लगे कि किन्हीं भी दो चीजों को मिक्स करके कोई एक चीज आपने बना दिया, या कोई भी एक चीज अगर आपकी दो पार्ट में ब्रेक हो गई, तो हर उस जगह पे हम Alligation का प्रयोग करते हैं। आई होप कि आपको इतना कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे दोस्तों आने वाला है, ठीक है, पहला सवाल आपके सामने आने वाला है, ये आपके सामने पहला सवाल। बेटे क्लास चलेगी adda247 के ऐप पे, ठीक है विशाल जी, ओके। चलो आइए दोस्तों हम यहाँ पे टाइमर स्टार्ट कर रहे हैं, शुरू किया जाए फटाफट से, क्लियर? चलो ओके, टाइम अप। चलो दोस्तों, तो अब इस क्वेश्चन को अगर ध्यान से देखा जाए तो इसमें क्या बोला गया भाई, दो अलग अलग चीजें हैं जिनको मिला करके आप एक बना रहे हो, यही तो हो रहा है। अच्छा, वो दो अलग अलग चीजें कौन कौन सी हैं भाई? ये बोला गया कि दो अलग अलग mixture है, दो अलग अलग आपके सामने mixture बता दिया। अब मुझे इंफॉर्मेशन चाहिए मेरे दोस्तों, आप कुछ भी फिल करें यहाँ पे। जैसे इंफॉर्मेशन अगर आपको सपोज रुपए दिया गया है तो आप रुपए लिख सकते हैं। आपको अगर रुपए नहीं दिया कुछ और दिया है, जैसे इसमें क्या बोला गया, अल्कोहल का परसेंटेज दिया है। पहले mixture में अल्कोहल का परसेंटेज कितना है, पहले mixture को अगर ध्यान से देखें तो पहले mixture में, ठीक है भाई, अल्कोहल का परसेंटेज कितना है, थर्टी परसेंट। दूसरे वाले में कितना है अल्कोहल का परसेंटेज, फिफ्टी परसेंट। और जो फाइनल हमारा mixture बना उसमें अल्कोहल का परसेंटेज कितना है, पैंतालीस परसेंट। एकदम बेसिक सा जीरो लेवल से सवाल इसी को कहते हैं शुरुआत करना। अब आप यहां पे देख रहे हो कि भाई अल्कोहल का परसेंटेज पहले दो टाइप के mixture है, पहला mixture और दूसरा mixture, इन्हीं को आपस में मिक्स करके एक नया बना रहे हो। इमेजिन करो पहला कंटेनर लाल रंग का रखा हुआ है, अब उसमें अल्कोहल कितना है, थर्टी परसेंट लिख दिया मैंने थर्टी परसेंट के बराबर। दूसरे वाले में अल्कोहल कितना है, आपने कह दिया फिफ्टी परसेंट, लिख दिया मैंने फिफ्टी परसेंट। अब जब आपने इसको मिलाया तो फाइनल जो mixture बना उसमें अल्कोहल कितना है, फोर्टी फाइव परसेंट, इसको भी लिख दिया मैंने फोर्टी फाइव परसेंट। अब आप यहां पे डिफरेंस अप्लाई कर दो तो बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू घटानी है। पैंतालीस बड़ी वैल्यू है, छोटी वैल्यू तीस है, पैंतालीस में तीस घटा दो कितना आ जाएगा पंद्रह, और पचास में पैंतालीस घटाओगे तो कितना आ जाएगा पांच। ये हमारे सामने जो रेशियो बना फाइव रेशियो फिफ्टीन जो लिखा हुआ है, यानी इसको सिंप्लीफाई करोगे वन रेशियो थ्री आ जाएगा। तो ये जो वन रेशियो थ्री मेरे दोस्तों लिखा हुआ ये है क्या, ये इनकी क्वांटिटीज का रेशियो है कि पहला mixture कितना आपने मिलाया, दूसरा mixture आपने कितना मिलाया। ये हमारे पास वन रेशियो थ्री इसका आंसर आ गया। अच्छा, आपके मन में अगर आ रहा हो, देखो हमने यहाँ पे क्या लिखा है इंफॉर्मेशन के नाम पे, हमने यहाँ पे एल्कोहल की क्वांटिटी लिखी है, दोनों जगह पे अल्कोहल की क्वांटिटी लिखी है। आप चाहें तो इससे वाटर की क्वांटिटी से भी निकाल सकते हैं। जैसे हम अगर इसको वाटर की क्वांटिटी से निकालना चाहते हैं तो जरा ध्यान से बताओ, दो टाइप के mixture हैं, बस चीजें सेम डिग्री में रखना और कुछ नहीं। अगर आप अल्कोहल का परसेंटेज यहां पे लिखे हैं, अल्कोहल यहां लिखे हैं, तो अल्कोहल यहां लिखना, तीनों जगह पे अल्कोहल ही होना चाहिए। अब अगर वाटर के परसेंटेज से आप निकालते तो पहला mixture जिसमें कि थर्टी परसेंट अल्कोहल है उसमें वाटर कितना होता, आप कहते हैं ना सेवेंटी परसेंट होता। भाई अगर अल्कोहल थर्टी परसेंट तो वाटर सेवेंटी परसेंट होता। अगर आप कह रहे हो कि सेकंड वाले mixture में फिफ्टी परसेंट अल्कोहल है तो वाटर कितना होगा, वाटर भी हमारा फिफ्टी परसेंट होगा। और अगर मेरे दोस्तों फाइनल mixture में फोर्टी फाइव परसेंट अल्कोहल है तो वहां पे वाटर कितना होगा, आप कहोगे ना फिफ्टी फाइव परसेंट होगा। अब आप यहाँ पे डिफरेंस अप्लाई कर दो, सत्तर में पचपन घटाओगे तो पंद्रह आएगा, पचपन में पचास घटा दोगे तो पांच आएगा, रेशियो हमारा फिर से वन रेशियो थ्री रहा। तो बस वही आप चा, चाहे जो चीज अप्लाई करो रेशियो हमारा सेम आना चाहिए मेरे दोस्तों, ठीक है। वन रेशियो थ्री आपका सही जवाब। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई एक बार सारे लोग यार शेयर तो कर दो लिंक को। हम्म अरे दक्ष बैच आप सारे लोग ज्वाइन करो, दक्ष बैच में भी पढ़ाई करो, यहाँ पे भी पढ़ाई करो, ज्ञान ज्यादा नुकसान नहीं करता, ये मत सोचो, ठीक है भाई। ऐसा नहीं कि हम आपका यूट्यूब पे कोई लापरवाही करना शुरू कर देंगे। यूट्यूब का सेशन एज इट इज चलेगा बिल्कुल। बहुत सारे बच्चे हैं जो एनरोल नहीं करा सकते भाई, दिक्कत है, कुछ परेशानी है, ठीक है। यूट्यूब का सेशन तो चलेगा ही, आप बस एक बार सेशन को शेयर करो, लाइक तो एटलीस्ट ठोक दो तो लगे हाँ ठीक है आप लोग ठीक है मन से देख रहे हो। एक बार सारे लोग लाइक ठोक दो सेशन को और उसके बाद शेयर मार दो बड़े स्तर पे, ठीक है। आइए अगले सवाल पे, दस सवाल ओवरऑल करने हमें यार, ठीक है। चलिए टाइमर स्टार्ट होता है। शरद यादव अभी बेटे दक्ष बैच ओपन कहां से होगा, अभी क्लास ही नहीं शुरू हुई, शाम पांच बजे से क्लास होगी तब ओपन होगा। हाँ तो बिल्कुल सारे लोग जितने लोग अभी ने अभी जितने लोगों ने एनरोल नहीं कराया है फटाफट से बारह बजे के पहले पहले एनरोल करा लेना, ठीक है भाई। बारह के पहले पहले सारे लोग एनरोल करा लेना। चलिए दोस्तों ठीक है, अब इस क्वेश्चन को अगर ध्यान से देखा जाए, स्टेप बाय स्टेप देखे चीजें कैसे बढ़ती हैं। अब इसमें हमने आपसे ये कह दिया कि भाई आ, सात किलोग्राम चाय मिलाई जा रही है जिसकी कीमत दो सौ अस्सी रुपए है, नौ किलोग्राम के साथ मिलाई जाती है जिसकी कीमत दो सौ चालीस रुपए है। देखो पहले वेराइटी की चाय और यहाँ पे दोस्तों दूसरी वेराइटी की चाय, सही इतना। पहली वेराइटी की चाय की कीमत कितनी है, आपने कहा दो सौ अस्सी रुपए है, ठीक। दूसरे वेराइटी की चाय उसकी कीमत कितनी है, दो सौ चालीस रुपए। और एवरेज वाले की हमें नहीं पता, जो एवरेज है उसका हमें नहीं पता। अच्छा ध्यान से देखना, एक चीज समझना, यहां पे हम Alligation लगा रहे हैं इसलिए इन सवालों को Alligation से सॉल्व कर रहे हैं। बाकी इन्हीं सवालों को दोस्तों आप लोग सॉल्व कर चुके हो रेशियो के माध्यम से, ना याद हो तो जान लो, इन सारे सवालों को आप लोग रेशियो के माध्यम से सॉल्व कर चुके हैं। बात समझ पा रहे हो? जरा देखो पहले Alligation से समझ लेते हैं, रेशियो, रेशियो वाला तरीका। एवरेज पढ़ चुके हो ना, एवरेज तो पढ़ ही चुके हैं। एवरेज वाले में हम अभी आपके एवरेज वाले जो तरीका था रेशियो वाला उसको भी रिमाइंड करा देंगे। बहरहाल अभी इसको देखते हैं। तो हमने पता चल गया भाई कि पहले वाले की कीमत दो सौ अस्सी रुपए, दूसरे वाले की कीमत कितनी है दो सौ चालीस रुपए। अब इनको मिलाया गया तो mixture की कीमत हमें नहीं पता, हमने अपनी तरफ से मान लिया mixture की कीमत चलो एक्स रुपए, अपनी तरफ से हमने मान लिया। अब अगर mixture की कीमत एक्स रुपए है तो हम बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू घटाते हैं। दो सौ अस्सी में एक्स घटाओगे कितना आएगा दो सौ अस्सी माइनस एक्स, और एक्स में दो सौ चालीस घटाओगे तो ये वैल्यू आएगी एक्स माइनस दो सौ चालीस, ठीक। अब इतना बताओ कि ये जो रेशियो निकल के आया है, ये जो अनुपात निकल के आया है, ये अनुपात किस चीज का है? तो आप कहेंगे ये अनुपात है इनकी मात्राओं का, इनकी क्वांटिटीज का रेशियो है। और इनकी क्वांटिटीज कितनी कितनी है, सात किलोग्राम नौ किलोग्राम। यानी आपको पता चल गया कि ये जो अनुपात आएगा X minus two forty यहाँ पे लिख देते हैं। ये जो रेशियो आया है x minus two forty upon two eighty minus x, ये बराबर किसके है दोस्तों, सात बटे नौ के बराबर है। अब इसका रेशियो वाला तरीका आप सबको याद है, उसके उस तरीके से भी सिंप्लीफाई किया जाएगा। अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई करेंगे, नाइन एक्स सेवन एक्स जुड़ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई करना तो कितना हो जाएगा, सोलह एक्स हो जाएगा। चौबीस गुणे नौ कितना होता है, नौ चौक छत्तीस, नौ दूना अट्ठारह और तीन मिलके इक्कीस, इक्कीस सौ साठ प्लस सात से मल्टीप्लाई कर दो, जीरो सात आठ छप्पन, सात दूना चौदह और पांच मिलके उन्नीस। अब आपको x की वैल्यू मिल गई दोस्तों कितने के बराबर, x की वैल्यू मिली, इनको ऐड कर दो तो साठ साठ एक सौ ए से कर लो, जीरो छह छह बारह, नौ एक दस और एक मिलके ग्यारह, दो एक तीन और एक चार, डिवाइड बाई सोलह के बराबर, सोलह से डिवाइड किया, सोलह दूना बत्तीस कितना आ जाएगा नौ, बानवे, सोलह पंचे अस्सी, बारह, उसके बाद बारह का मतलब कितना हो गया एक सौ बीस, यानी सोलह सत्ते एक सौ बारह, फिर सोलह पंचे अस्सी, दो सौ सत्तावन दशमलव पांच ऑप्शन नंबर बी दोस्तों आप सबका करेक्ट आंसर रहा। ऑप्शन नंबर बी आप सबका दोस्तों करेक्ट आंसर रहा। तो कुल मिला के हमने इस पोर्शन में क्या देखा कि जब हमें इनकी मात्राएं दे रखी हैं सेवन किलोग्राम और यहां पे दोस्तों नाइन किलोग्राम, ये जब हमें दे रखा है तो बीच वाला डेटा मेरा मिस कर दिया गया और इस बीच वाले डेटा की वैल्यू पूछ ली गई। क्लियर इतना? बीच वाला डेटा मिस करके बीच वाले डेटा की वैल्यू पूछ ली, क्योंकि क्वांटिटीज का अनुपात ऑलरेडी दिया हुआ है, मात्राओं का अनुपात दोस्तों यहां पे दिया हुआ है। इतनी कहानी क्लियर हो गई, ठीक है। अच्छा, इस क्वेश्चन को अगर रेशियो वाले मेथड से पहले कमेंट बॉक्स में सारे लोग बताओ कि रेशियो वाले मेथड से कितने लोगों ने किया था, ठीक है। ममता जी आप बताएं सर सारे लोग कि रेशियो वाले मेथड से कितने लोगों ने किया था इस क्वेश्चन को, ये बता दो फटाफट से, ठीक है भाई। हाँ भाई, जिसको देखो कुछ बच्चे कह रहे हैं सर बताओ ज्वाइन कैसे करना है, तो बेटे adda247 ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें इंस्टॉल कर लो, ऊपर स्टोर लिखा होगा, ऊपर टच करना, पहले आपको दिख जाएगा दक्ष, उस पर ओपन करके फिर बाकी प्रोसेस खुद ही पता चल जाएगा, ठीक है। अगर रेशियो वाले मेथड से हम इसको करना चाहते हैं तो भाई क्या करते हैं हम लोग, हम देख रहे हैं कि सात किलोग्राम है जिसकी कीमत आपको दे रखी है दो सौ चालीस, आगे दिया गया था दोस्तों नौ किलोग्राम, इस नौ किलोग्राम की कीमत कितनी थी दो सौ अस्सी थी ना, दो सौ अस्सी को हम क्या लिख सकते हैं दो सौ चालीस प्लस चालीस लिख सकते हैं, यानी दो सौ चालीस तो होना ही चाहिए, लेकिन एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट कितना हो रहा है तो चालीस गुणे नौ कितना हो गया, यही करोगे आप ना, दो सौ चालीस से एक्स्ट्रा कितना, दो सौ चालीस से एक्स्ट्रा कितना, तो भाई नौ किलोग्राम पे चालीस एक्स्ट्रा है ना, तो आप लिखोगे ना नाइन मल्टीप्लाइड बाई फोर्टी, नौ गुणे चालीस लिखेंगे आप लोग, और डिवाइड बाई कितने में, तो पूरा का पूरा सात और नौ मिलके सोलह, तो प्लस चालीस गुणे नौ कितना होता है तीन सौ साठ डिवाइड बाई सोलह कर दो, डिवाइड करो कितनी बार जाएगा, सोलह दूना कितना हो गया बत्तीस, छत्तीस से बत्तीस घटाओ चार, चालीस हो गया, चालीस का मतलब सोलह दूना बत्तीस, ये हो गया पांच, दो सौ चालीस, ये कितना आ रहा है दो सौ बासठ दशमलव पांच, ये क्यों लगा रहा है यार, सात किलोग्राम, अच्छा उल्टा कर गए, यही उल्टा किए है ना, एक मिनट एक मिनट, दो सौ चालीस, दो सौ अस्सी वाला सात किलोग्राम है, ये उल्टा लिख गया तभी तो अलग आ रहा है, है ना, ये उल्टा लिख गया। देखो दो सौ अस्सी वाला सात किलोग्राम है और दो सौ चालीस वाला नौ किलोग्राम है। रेशियो वाले मेथड से ऐसे ही किया था ना हम लोगों ने ओवरऑल। भाई जो नौ किलोग्राम है वो कितना है, नौ किलोग्राम जो है उसकी कीमत है दो सौ चालीस रुपए, और जो सात किलोग्राम है उसकी कीमत कितनी है दो सौ अस्सी। तो दो सौ चालीस प्लस चालीस इसको लिखो, रेशियो वाले मेथड से ही किया था हम लोगों ने ना, एवरेज वाला कंसेप्ट अप्लाई करने के लिए। अब दो सौ चालीस तो हो गई, एक्स्ट्रा कितना है चालीस, तो इसका मतलब जो नया एवरेज आएगा वो क्या, चालीस गुणे सात, चालीस गुणे सात दो सौ अस्सी और डिवाइड बाई नौ सात सोलह, सोलह में बांट दो पूरा पूरा, सिंप्लीफाई, क्योंकि इस पे हम लोग विशेष चर्चा कर चुके हैं इसलिए हम इसको बहुत जल्दी में निपटा रहे हैं। ये हम आपको सिखा नहीं रहे, ये सिखाए हैं हम लोग को, हमने हमने आपको सिखाया एवरेज टॉपिक में। ये कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी को सौ से साठ सोलह से डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा दो सौ चालीस, सत्रह दशमलव पांच आएगा, ठीक है। अब दो सौ चालीस प्लस सत्रह दशमलव पांच जोड़ दो, दो सौ सत्तावन दशमलव पांच आंसर आ जाएगा। क्लियर है? अच्छा हम आंसर के सामने ही खड़े हैं, ओके। हाँ यार ये थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है देखने में, है ना, आंसर के सामने ही आ जा रहे हैं। चलो कोई बात नहीं है, अब क्लियर है, अब हट गए ना, अब तो दिख रहा होगा, अब दिख रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हाँ भाई अगला सवाल ये रहा आपके सामने, किया जाए। समझ में आया ना, वो रेशियो वाला मेथड बहुत अच्छा होता है, बहुत जल्दी आप आंसर कर पाते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके एवरेज टॉपिक देख लो। एवरेज टॉप टॉपिक में सेकंड लेक्चर में मैंने यही सब डिस्कस किया है। सेकंड लेक्चर देखना, एवरेज पार्ट टू में ये सब तरीके डिस्कस किए हैं कैसे किया जाता है। किया जाए फटाफट से, ठीक है, ओके। अब देखो बेटे इसमें क्या है, इस क्वेश्चन में अगर देखा जाए तो दो बताया गया, दो बर्तन है ए और बी, जिसमें मिल्क और वाटर बताया गया इस रेशियो में eight ratio five, five ratio two में है। अच्छा फाइनली हमारे पास देखो इंफॉर्मेशन के नाम पे दो चीजें तो मुझे पता चल गई कि दो बर्तन हैं ए और बी, और एक में मिल्क है एट रेशियो फाइव और दूसरे मिल्क और वाटर का रेशियो फाइव रेशियो टू। अगर हम यहीं पे देखें, अगर पहले वाले में देखें हम मिल्क की क्वांटिटी आपसे पूछे आप क्या लिखोगे, ठीक है भाई। आपसे अगर पूछा जाए कि भाई अच्छा देखो जिनको भी किसी भी चीज की पर, कोई भी चीज करने में दिक्कत आ रही है वो मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर दें, हम आपको रिप्लाई कर देंगे। गौरव जी, ठीक है भाई, हाँ जी बिल्कुल गौरव जी, परेशान ना हो आप, ठीक है। आप टेलीग्राम पे मैसेज कर दो, हम आपको सब रिप्लाई कर देंगे वहां पे, कोई भी अगर दिक्कत आ रही है। अभी यहां पे देखो दो बर्तन आपको ए और बी बताया गया, एट रेशियो फाइव और फाइव रेशियो टू में मिल्क और वाटर का रेशियो है। आप मुझे बताओ पहले में मिल्क कितना है, तो आप लिखोगे ना एट अपॉन थर्टीन। दूसरे में मिल्क कितना है तो आप कहोगे ना फाइव अपॉन सेवन। और फाइनली mixture में बोला गया है sixty nine complete three upon thirteen percent milk है। जरा इसको सिंप्लीफाई कर लें आप, उनहत्तर सही तीन बटे तेरह परसेंट को अगर आप नॉर्मल कन्वर्ट करेंगे तो कितना, जरा उनहत्तर सही तीन बटे तेरह परसेंट की फ्रैक्शन आप बताएं सारे लोग, sixty nine complete three upon thirteen percent की फ्रैक्शन बताओ कितना आएगा, तेरह गुणे नौ एक सौ सत्रह, सात ग्यारह हो गया, तेरह छह अठहत्तर, अठहत्तर एक उन्यासी, ये कितना हो जाएगा eight nine, eight ninety seven plus कितना लिखा हुआ थ्री, यानी नाइन हंड्रेड, यानी नौ बटे तेरह आ जाएगा, नौ बटे तेरह आ जाएगा ओवरऑल, ठीक है। ओके नाइन अपॉन थर्टीन। अब जरा मुझे इतना बताओ कि ओवरऑल कहानी मुझे ये बताएं, नाइन अपॉन थर्टीन जो निकल के आया है, आपसे कहा गया कि the ratio in which these two mixture be mixed to get a new mixture containing इतना परसेंट मिल्क, यानी कि जो फाइनली मेरे पास mixture बचा उसमें mixture जो है वो आपका नौ बटे तेरह हिस्सा है। तो बस इसी को आगे बीच में लिख दो नौ बटे तेरह। हमने ओवरऑल क्या किया है अगर ध्यान से देखें तो हमने मिल्क की क्वांटिटी रखा है तीनों जगह पे। जैसे कि आप लोगों ने ये पहला क्वेश्चन देखा था मेरे दोस्तों, और हमने आपसे कहा कि चाहे तो एल्कोहल रखो और चाहे तो मेरे दोस्तों वाटर रखो, यही तो मैंने कहा था, चाहे एल्कोहल से निकाल दो चाहे वाटर से निकाल दो। सिमिलरली मेरे दोस्तों बिल्कुल उसी पैटर्न पे आप यहां पे चाहे तो मिल्क से निकालें चाहे तो आप वाटर से निकालें। तो हम लोग किससे निकालने चल रहे हैं दोस्तों, हम लोग निकालने चल रहे हैं मिल्क से। अब आप यहां पे लगा दो Alligation, आप डिफरेंस लेंगे दोस्तों, डिफरेंस लेने पे जरा देखो क्या आएगा, आठ बटे तेरह नौ बटे तेरह, डिफरेंस कितना होगा, घटा दो, नौ में आठ घटा दिया तो एक बटे तेरह आ गया। इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा, तो फ्रैक्शन का घटाना तो आप सारे लोग जानते हो ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, जैसे सात को मल्टीप्लाई करो नौ से कितना आएगा तिरसठ, इस तेरह को मल्टीप्लाई करो पांच से कितना आएगा पैंसठ, तिरसठ और पैंसठ का डिफरेंस ऊपर हो जाएगा दो, और नीचे तेरह और सात को मल्टीप्लाई कर दो, ये हमारे पास निकल के आ गया भाई टू अपॉन नाइनटी वन। अब आपको क्या करना है, अब इस रेशियो जो आपके सामने two upon ninety one ratio one upon thirteen आया, इसको आप इंटीजर में कन्वर्ट करना चाहेंगे, कैसे करेंगे, आप इसको मल्टीप्लाई कर दो नाइनटी वन से दोनों जगह पे, तो कितना होगा नाइनटी वन नाइनटी वन कट गया, तेरह सते इक्यानवे, आपका जवाब आ गया टू रेशियो सेवन के बराबर, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर रहा। क्लियर है, आपने भी ऐसे किया, बिल्कुल सही है पूजा जी, ठीक है ठीक है। बाकी किसी को अगर देखो दक्ष बैच अभी आप अगर एनरोल कराने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप कहीं पे भी टेलीग्राम पे मैसेज कर दो, ग्रुप में मैसेज कर दो, टेलीग्राम ग्रुप पे मैसेज कर दो, ठीक है भाई, तो वहां पे कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा सब, ठीक है, इतना डन। अब आप चाहते तो मिल्क के साथ साथ वाटर की क्वांटिटी से भी निकाल सकते, बस अंतर क्या, आठ बटे तेरह तो यहां पांच बटे तेरह लिख देते, पांच बटे सात तो दो बटे सात लिख देते, यहां पे चार बटे तेरह, कहानी वही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी जल्दी करने की कोशिश करें आप सारे लोग, फटाफट से अब इस क्वेश्चन को उड़ाना, बिल्कुल चलो।
ठीक है, चलो <clears throat> ओवरऑल दोस्तों हम लोग आगे बढ़े। देखो अगर आप लोग शिद्दत से देखो तो पहला लेक्चर mixture का, दूसरा लेक्चर, आज तीसरा लेक्चर और कल चौथा लेक्चर होगा। ये चारों लेक्चर करके आप mixture की प्रॉब्लम्स अपने आप सॉल्व कर सकते हो खुद सारी की सारी। अब जरा देखा जाए दो, दोस्तों इसमें क्या बोला गया, इसमें आपसे ये कहा जा रहा है how many kilogram of sugar costing इतना रुपए पर kilogram be mixed with 75 kilogram cheaper sugar, ठीक है, costing rupees 4.5 rupees per kilogram, that the mixture is worth rupees 5.50 per kilogram. अब बात समझ पाए आप? देखो यहां पे कि पहले वैरायटी की कीमत आपको दी गई है, पहले वैरायटी की कीमत कितनी है मेरे भाई, आप कह रहे हो 5.75 पर किलोग्राम। दूसरे वाली वैरायटी की कीमत कितनी है, आप कह रहे हो 4.50 पर किलोग्राम, जबकि mixture की प्राइस कितनी है, आप कह रहे हो 5.50 पर किलोग्राम। एक चीज ध्यान रखना, आप अगर रख रहे हो यहां पे तो तीनों जगह पे क्या रख रहे हो, तीनों जगह पे कॉस्ट प्राइस ही रख ले, रख रहे हैं कि नहीं आप सारे लोग, ये भी सीपी, ये भी सीपी और ये भी सीपी, यही है। अब एक बार पहले तो इनका रेशियो ले लो, रेशियो कितना आ रहा है पहले वो देखो आप, पहले सबसे पहले रेशियो चेक करेंगे। रेशियो कितने का आ रहा है, तो 5.75, 5.50, यानी कितना आएगा रेशियो, डिफरेंस यहाँ पे 2.25 आ गया। यहाँ पे डिफरेंस कितने का आ रहा है, 5 में 4 घटा दो 1 आ गया। और इनका रेशियो तो अब चूंकि 1 रेशियो 0.25 है, 4 से मल्टीप्लाई करोगे आप कहोगे 4 रेशियो 1 आ गया। यानी अच्छा ये 4 रेशियो 1 किस चीज को शो कर रहा है, इनकी मात्राओं के अनुपात को शो कर रहा है, इनकी क्वांटिटीज के रेशियो को शो कर रहा है। यानी इनकी मात्राएं क्या कि वो, वो चीनी की वो मात्रा, चीनी की वो मात्रा जिसकी कीमत 5.75 किलोग्राम है, चीनी की वो वैरायटी जिसकी कीमत 5.75 रुपए पर किलोग्राम है, उसका आप लोगों ने 4 हिस्सा मिलाया इस mixture में, और जिसकी कीमत 4.5 रुपए पर किलोग्राम है उसका आपने एक हिस्सा मिलाया, ये क्वेश्चन ने दिया। और अच्छा जिसका आपने एक हिस्सा मिलाया 4.5 वाले, उसकी क्वांटिटी भी आपको दे रखी है 75 किलोग्राम। इसका मतलब ये वाली कीमत हमारी कितनी, ये हमारी मात्रा कितनी है 75 किलोग्राम। तो अगर एक की वैल्यू 75 किलोग्राम तो चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप कहोगे ना 300 किलोग्राम के बराबर। बस आपका आंसर आ गया। रेशियो सबने 4 रेशियो 1 निकाल दिया। तो बस वही तो देखो जो 4 रेशियो 1 है इसमें 1 किस चीज को शो कर रहा है, 4.5 वाली मात्रा को शो कर रहा है, उसकी उसकी क्वांटिटी कितनी है 75 किलोग्राम। तो एक की वैल्यू अगर 75 किलोग्राम तो चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी 300 किलोग्राम। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर रहा। एक बार देखो चार क्वेश्चन कर लो, एक बार सारे लोग जितने लोग देख रहे हो सारे लोग सेशन को लाइक कर दो और शेयर कर दो बड़े स्तर पे। अभी मात्र चार क्वेश्चन किए हो यार, हम आपको इतना आराम आराम से पोलाइटली लेके चल रहे हैं, है भाई। एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दिया जाए दोस्तों, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है दोस्तों। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, टाइमर।
देखो बहुत नॉमिनल प्राइस रखी गई है दक्ष बैच की, बाद में फिर मिस करोगे इस चीज को यकीनन, क्योंकि हम इस बात की गारंटी ले रहे हैं कि अगर इस बैच को, अगर इस, इस पर्टिकुलर बैच के बाद आपको एक्सटर्नली बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट नहीं, खुद आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़े, क्योंकि सब कुछ हम आपको इसमें दे रहे हैं, प्रीलिम्स प्लस मेंस। ठीक है दोस्तों, शुरू किया जाए। अब देखो ध्यान से, हम आपसे कह रहे हैं कि टू टाइप्स ऑफ एलॉयज, ठीक है, अब दो टाइप के एलॉय हैं जिसमें कौन कौन सी चीजें हैं, गोल्ड है दोस्तों और सिल्वर है, ठीक है। इनका रेशियो दिया गया सेवन रेशियो ट्वेंटी टू और twenty one ratio thirty seven, सही है इतना। अब आगे बोला जा रहा है कि किस अनुपात में इनको मिलाया जाए, किस अनुपात में इनको मिलाया जाए कि जो नया वाला mixture हो उसमें जो गोल्ड और सिल्वर आए वो पच्चीस रेशियो बासठ के रेशियो में हो जाए, यही इतना है। तो बस मेरे दोस्तों आप बस एक एक पॉइंट फोकस करो कि पहले mixture में बताइए जो पहला वाला mixture है, इस पहले वाले mixture में चाहे जिसकी क्वांटिटी रख दो, जैसे आप चाहे अल्कोहल का रखो चाहे वाटर का रखो, ऐसे चाहे गोल्ड की मात्रा रखो चाहे सिल्वर की मात्रा रखो, ठीक है भाई, चाहे गोल्ड की मात्रा आप रखें और चाहे सिल्वर की मात्रा रखें, गोल्ड की मात्रा हम रखने चल रहे हैं। सेवन रेशियो ट्वेंटी टू दिया गया है, यहाँ पे गोल्ड की मात्रा कितनी हो जाएगी सेवन अपॉन बाईस और सात मिलके कितना हो गया उनतीस, सही है इतना। दूसरी जगह पे इक्कीस रेशियो सत्तासी लिखा था, यहां पे अगर गोल्ड की मात्रा लिखें तो ऊपर कितना आएगा ट्वेंटी वन और नीचे तीस बीस पचास और सात एक आठ, यानी कितना आ जाएगा फिफ्टी एट आ जाएगा। अच्छा नीचे जरा चेक करें यहाँ पे कितना आएगा, तो अब mixture में मतलब कितना आ जाएगा फाइनल वाले में पच्चीस डिवाइड बाई इनको ऐड कर दो तो कितना आ रहा है एटी सेवन आ रहा है। बस अब यहीं पे आपको लेना है दोस्तों डिफरेंस, सही है इतना। आप यहाँ पे डिफरेंस ले लो, कितना आ रहा है आपका थर्टीन रेशियो एट आ रहा है, सबका थर्टीन रेशियो एट आ रहा है, चलो ठीक है। अब जब आप यहाँ पे डिफरेंस लेंगे तो तीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, देखो ध्यान से मल्टी आप डिफरेंस भी लेना, घटाना भी ढंग से कर लो, कैसे घटाओगे आप। आप सेवन अपॉइंट ट्वेंटी नाइन लिखो, नीचे कितना है एट्टी सेवन, यहाँ पे ट्वेंटी नाइन, तो इस ट्वेंटी नाइन को एट्टी सेवन बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, तीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, ये घटाने के लिए सिर्फ कह रहे हैं और कुछ नहीं। तो नीचे एट्टी सेवन हो जाएगा, ऊपर कितना ट्वेंटी वन, यहाँ पे कितना पच्चीस, पच्चीस इक्कीस का डिफरेंस कितना आ गया फोर, और फोर अपॉन एटी सेवन। अगर हम इसको ध्यान से देखें फिफ्टी एट और एटी सेवन लिखा हुआ है, अगर हम उनतीस यहाँ पे कॉमन ले लें, अगर आप इसको घटाना चाह रहे हो तो इसको ऐसे लिख सकते हो ना, उनतीस कॉमन ले लोगे, और उनतीस अगर आप कॉमन ले लेंगे तो कितना आएगा पच्चीस बटे तीन, पच्चीस, देखो हमें ये कह रहे हैं नीचे one upon twenty nine common ले लो तो कितना मिलेगा आपको, आपको मिल जाएगा twenty five upon three minus twenty one upon two. इसको तो आप आसानी से घटा सकते हैं ना, पच्चीस दूना पचास, इक्कीस गुणे तीन कितना तिरसठ, तिरसठ और पचास का डिफरेंस कितना आ गया, तिरसठ और पचास का डिफरेंस आ गया ऊपर तेरह, यानी यहां पे जो वैल्यू आएगी वो थर्टीन और डिवाइड बाई नीचे कितना आ जाएगा दोस्तों तीन दूना छह, यानी आप कहोगे उनतीस मल्टीप्लाइड बाई छह, नीचे ये आ गया। अब आपको इसी को करना है दोस्तों सिंप्लीफाई, सही है इतना, इसी को करना है सिंप्लीफाई। अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे तो उनतीस गुणे तीन ये तो कट ही जाएगा, अगर आप 87 से इसको मल्टी ऐसे काट दो, 29 से कैंसिल करो, यहाँ पे कितना आ गया, 3 आ गया, और 3 से इसको कैंसिल कर दो तो 2 आ गया। अब 2 से मल्टीप्लाई मारोगे तो 13 रेशियो फिर कितना हो जाएगा, 4 दूना 8, 13 रेशियो 8, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर। देखो हम आपको बार बार कितना एक्सप्लेन कर रहे हैं, आप कैलकुलेशन तो खुद कर सकते हो ना यार। अभी इसमें इसके बाद क्या किया गया, खाली भिन्न का जोड़ घटाना और कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया मैंने। हाँ जी बिल्कुल, हमने सिर्फ फ्रैक्शन का जोड़ घटाना किया है। आपको घटाना था सात बटे उनतीस और पच्चीस बटे सत्तासी को, हमने तरीका बताया आपको कि डिनोमिनेटर पर बराबर कर लो 87, तो 3 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लिया। क्लियर इतना? और इस तरीके से अगर इस इन दोनों की हम बात करते हैं, इन दोनों की बात करें अगर, तो यहां पे मैंने कहा कि डिनोमिनेटर में 29 कॉमन ले सकते हैं आप, तो पच्चीस बटे तीन माइनस इक्कीस बटे दो, इसका घटाना ही चल रहा है खाली फ्रैक्शन का। ठीक है भाई, सिर्फ और सिर्फ घटाना चल रहा है और कुछ नहीं। क्लियर है? बाकी ऐसा कुछ नहीं था, हमने आपके सामने एक्सप्लेन किया इसलिए ज्यादा बड़ा लग रहा है, आप खुद करोगे तो उतना बड़ा नहीं लगेगा, एक बार सीख जाओगे तो। ठीक है इतना? चलो एक लाइन में आंसर निकल के आ गया, और क्या चाहिए तुम्हें, कहां से किस एंगल से कैलकुलेटिव लग रहा है। आइए अगले सवाल पे बढ़ते हैं दोस्तों। ठीक है, और सेशन को लाइक आप कर नहीं रहे हो मेरे भाई, है ना? एक बार सारे लोग जितने लोग देख रहे हो सब लोग लाइक ठोक दो, तब इस क्वेश्चन को करो। ठीक है, एक बार सारे लोग लाइक ठोक दो, फिर इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग। क्लियर? चलो आ जाओ इस क्वेश्चन पे। Alligation सीख रहे हैं बेटे आवेज खान, Alligation तो करो आप अच्छे से। तो आज जितने लोग अभी तक एनरोल नहीं कराए दोस्तों, वो लोग 12 के पहले, ठीक है, 12 बजे के पहले पहले सब लोग एनरोल करा लेना उसमें, दक्ष बैच में। ठीक है, चलो कोड अप्लाई करना है आपको, कोड भी ध्यान रखो, Y179 code apply करना है। इसको अप्लाई करोगे Y179 तो 35% ऑफ 519 में आप एनरोल करा लोगे। अब इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि in one glass milk and water are mixed in ratio three ratio five. ठीक है भाई, दूसरे ग्लास में जो मिल्क और वाटर है सिक्स रेशियो वन है। पूछा जा रहा है कि किस रेशियो में इनको मिलाया जाए कि जिसमें हमारे पास फाइनली हमारे पास वन रेशियो वन आ जाए। यही कहानी बन रही है। फाइनली क्या बन जाए दोस्तों, वन रेशियो वन बन जाए, वही एकदम सिमिलर पैटर्न। अब बता दो, मिल्क अगर रखने चल रहे हो, ध्यान से रख, देख लेना इस चीज को कि क्या आप रखने चल रहे हैं। हम क्या रखने चल रहे हैं, मिल्क लिखने चल रहे हैं। तो पहले वाले में मिल्क कितना है मेरे भाई, तीन बटे आठ। दूसरे वाले में मिल्क कितना है, आपने कहा छह बटे सात, और यहां पे कितना है, वन रेशियो वन का मतलब हो गया एक बटे दो। अब यार फ्रैक्शन का घटाना इसके बाद खाली करना होता है, इसके बाद सिर्फ फ्रैक्शन का घटाना करना है और कुछ नहीं। तो घटा दो आप। अब तीन बटे आठ एक बटे दो लिखा हुआ है, आप चार से इसको मल्टीप्लाई कर दो चार बटे आठ। भाई एक बटे दो को हम चार से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करें तो चार बटे आठ होगा, और चार बटे आठ माइनस तीन बटे आठ का मतलब एक बटे आठ हो गया। अब इसी तरीके से यहां पे वन अपॉन टू और सिक्स अपॉन सेवन लिखा हुआ है, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सात को एक से मल्टीप्लाई करो सात आ गया, दो को छह से मल्टीप्लाई करो बारह, बारह में सात घटा दो पांच, और डिवाइड बाय सात दूना कितना हो गया दोस्तों, चौदह हो गया। ठीक है इतना।
दो से सिंप्लीफाई करोगे यहाँ पे सात आएगा, नीचे कितना आ जाएगा चार। यही रेशियो लेना है हमें ना, यही तो है। अब इसको क्या करो कि अगर आप इंटीजर बनाना चाहते हो तो नीचे यहाँ पे सात है, यहाँ पे चार है, आप इसको अट्ठाईस से मल्टीप्लाई कर दो तो होगा क्या कि हमारा सात और चार दोनों कट जाएगा। देखो कैसे, सात से एक कैंसिल हुआ चार, चार से एक कैंसिल हुआ सात आ गया, तो चार पंचे कितना बचा बीस, रेशियो यहाँ पे कितना बच गया सात। आपका जवाब ट्वेंटी रेशियो सेवन के बराबर, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर रहा। आप चाहें अगर, इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप चाहें तो यहां पे मिल्क की जगह पे वाटर भी रख सकते थे। कैसे भाई, अगर यहां पे थ्री रेशियो फाइव दिया है और मिल्क हमारा थ्री बाई एट है तो वाटर हमारा फाइव बाई एट होगा कि नहीं होगा। और इसी तरीके से अगर यहाँ पे milk six ratio one six by seven है तो वाटर हमारा वन बाई सेवन होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। और इस तरीके से वन रेशियो वन में हमारा वन बाई टू ही होगा। इसको घटा के चेक, इसको लगा के चेक करना, आपका जवाब ट्वेंटी रेशियो सेवन के बराबर ही आएगा। क्लियर, डन, आ गया सबका। चलो अगले सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट आपके सामने ये रहा टाइमर। हाँ बेटे, डिस्काउंट कोड मोना मीना बता तो रहे हैं, वाई वन सेवन नाइन कोड जो है वो वाई वन सेवन नाइन है, ठीक है, वाई वन सेवन नाइन। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है भाई। आपसे कहा जा रहा है कि in an alloy zinc and copper in the ratio of one ratio two, दूसरे वाले में बोला गया same elements in the ratio two ratio three, ठीक है। अब इन दोनों को मिलाया गया और फाइनली हमारे पास किसी in which two elements are ratio five ratio और the ratio of these two alloys in the new alloy. अब क्या किया गया कि इनको पांच अनुपात आठ के अनुपात में मिलाया गया, ठीक है भाई। इनको क्या किया गया, फाइव रेशियो एट के रेशियो में मिलाया गया और पूछा जा रहा है कि फाइनली जो मेरे पास बना उसमें रेशियो क्या है, ठीक। इनको पांच अनुपात आठ में मिलाया जाए तो नए मिश्र धातु में इनका अनुपात क्या होगा, ध्यान से समझना आप। अब पहले वाले में भाई, पहले वाले में जिंक और कॉपर की बात की गई, चलो हम जिंक की मात्रा लिखते हैं। तो पहले वाले में जिंक कितना है, आपने कहा एक बटे तीन, क्योंकि वन रेशियो टू था तो वन अपॉन और वन प्लस टू मिलके थ्री हो गया। यहाँ पे क्या रेशियो था तो टू अपॉन दो और तीन मिलके कितना हो गया, पांच हो गया। और फाइनली हमारे पास जो हुआ वो हमें पता ही नहीं है, फाइनली मुझे जो मिला वो हमें पता ही नहीं है मेरे भाई, ठीक है भाई। हाँ, थ्री रेशियो टेन जितने लोग बता रहे हो सब गलत बता रहे हो। <laughs> आप क्या किए हो हम बता रहे हैं। आपने क्या किया कि इस पांच रेशियो आठ को यहां पे लिख दिया पांच बटे तेरह और आपने लगा दिया डिफरेंस, आपने कहा तेरह तीन पचे पंद्रह और आपने कह दिया दो बटे छब्बीस हो गया, दो बटे कितना हो गया तेरह तीन उनतालीस, दो बटे उनतालीस हो गया। इसको आपने कह दिया पांच पचम पच्चीस छब्बीस, एक बटे तेरह पचे कितना कह दिया आपने पैंसठ, डिफरेंस लिया हमने। अब तेरह से आपने काट दिया, यहाँ पे पांच आ गया, यहाँ पे कितना आ गया तीन, और पंद्रह से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे तीन और यहाँ पे कितना आ गया दस, थ्री रेशियो टेन। आप सारे लोग बता रहे हो, यही बता रहे हो आप सारे लोग, है ना, बता तो यही रहे आप सारे लोग।
क्लियर है? हाँ बेटे प्रिया जी, इसका और मेथड है और वो मेथड हम एवरेज टॉपिक में डिस्कस कर चुके हैं। ऐसे थोड़े हम कहते हैं कि डेली की डेली आपको क्लास लेना चाहिए, है? डेली जब क्लास आप ज्वाइन करोगे तब तो सीखोगे ना सारी चीजें। अगर हम आज Alligation पढ़ा रहे हैं तो हम आपको इन सवालों को Alligation से ही बताएंगे, बाकी एवरेज टॉपिक में हमने ये सवाल रेशियो से करवाए हैं। अब समझ आया? चलो यही आप सारे लोग कर रहे हो, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं है, ये बात ध्यान रखना, ये तो क्वेश्चन है ही नहीं है। क्वेश्चन की भाषा तो पहले पढ़ो, आप तो बस एक ही पकड़ लिए हो कि हाँ भाई बस पहला वाला, दूसरा वाला और बीच वाला। ये क्वेश्चन है ही नहीं आपका। क्वेश्चन जरा देखो क्या है। क्वेश्चन आपका ये है मेरे भाई, आपसे कहा जा रहा है कि आप इनको पांच अनुपाते आठ के अनुपात में मिला रहे हो, यानी कि आप इसकी पांच यूनिट मिला रहे हैं मात्रा और इसकी आठ यूनिट मात्रा मिला रहे हैं। अब क्लियर है? अब समझे? पहले वाले का पांच मिलाया, दूसरे वाला, और mixture में क्या है जिंक हमें नहीं पता, mixture में जिंक की मात्रा क्या है हमें नहीं पता। अब आप यहां पे घटाएंगे, जो रेशियो आएगा वो पांच अनुपाते आठ के बराबर होगा। कर लो आप यहाँ पे, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे a minus one by three ऐसे लिखोगे और a minus two upon five. तो आप एक बटे तीन का मतलब पॉइंट थ्री होता है, दो बटे पांच का मतलब पॉइंट फोर, ये बड़ा है तो आप इसमें से घटाओ, दो बटे पांच माइनस ए, आप ये लिखे टू बाई फाइव का मतलब पॉइंट फोर लिख देते हैं हम लोग, पॉइंट फोर या फिर ऐसे नहीं पॉइंट फोर, हाँ ठीक है हटो यार, दो बटे पांच ही लिखते हैं, दो बटे पांच माइनस ए, और यहां पे आप लिखेंगे a minus one by three, और ये जो रेशियो है ये बराबर है आपके किसके, पांच रेशियो आठ के। अब ऐसे निकलेगा ये सवाल। अब सिंप्लीफाई कर दो आप, समझ गए ना। अब इसको यहाँ पे आप अप्लाई करोगे तरीका, आप कहोगे भाई two by five minus a ऐसे लिखो आप, और divide by a minus one by three, और बराबर कितने के है भाई, आपने कह दिया पांच बटे आठ के। आठ से मल्टीप्लाई करोगे कितना हो जाएगा, आठ दूनी सोलह बटे पांच और माइनस का एट ए, और बराबर पांच से इधर मल्टीप्लाई करोगे तो five a minus five by three. Actual में है क्वेश्चन ये अलग, आप समझ कुछ अलग रहे थे, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। अब आप सिंप्लीफाई कर दो तो पांच और आठ मिलके कितना हो जाएगा, आप कहोगे तेरह है। कैलकुलेशन करनी है और इस साइड ले आकर के आप इनको जोड़ दो, तो आपने कहा सिक्सटीन अपॉन फाइव और प्लस फाइव अपॉन थ्री हो जाएगा। सिंप्लीफाई करेंगे आप तो सोलह तिया कितना अड़तालीस, पांच गुणे पांच पच्चीस, अड़तालीस और पच्चीस मिलके कितना हो गया अड़तालीस पच्चीस तिरपन बीस कितना हो गया तिहत्तर, सेवेंटी थ्री अपॉन फिफ्टीन, और ए की वैल्यू इतना डिवाइड बाई कितना थर्टीन हो गया। ए का मतलब इतना आने से मतलब है। अब यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करना, रेशियो आपका कॉम्प्लिकेटेड सा बन जाएगा। इसके ऑप्शन भी जो रखे गए हैं वो उसी टाइप में रखे गए हैं कि आपका थ्री रेशियो टेन। देखो जो पहला आपने किया उसमें आप सबका थ्री रेशियो टेन आया था ना, बात समझ पा रहे हो सारे लोग? तो क्वेश्चन की लैंग्वेज अलग है, इस बात को महसूस करें आप सारे लोग। क्वेश्चन की भाषा अलग है, ऑप्शन भले ही आपको कंफ्यूज करने के लिए उसी पैटर्न का दिया गया है। क्लियर इतना? बस, तो आपको बस ये तरीका समझ लो, कैलकुलेशन इसी पॉइंट ऑफ व्यू से करनी है आपको। आंसर तो इसका नन ऑफ these ही है, आंसर तो नन ऑफ these ही है, लेकिन आप इसको एक बार तरीका समझ लें कि किया क्या गया है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। आइए अगले सवाल पे मूव करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किया जाए। अब खेल शुरू होता है खतरनाक वाला।
ठीक है, गोपाल चौधरी चक्रवर्ती का आंसर आ गया भाई 73 रेशियो 122, शानदार। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, देखो कई बार होता है ना भावनाओं से, ठीक है, भावनाओं से आप फिसल जाते हो इसे वैसे। आइए कोई बात नहीं, देखते हैं हम लोग सिंपल करते, सिंपली सिंप्लीफाई करते हैं। अभी फिलहाल इस क्वेश्चन को अगर देखा जाए दोस्तों तो आपसे क्या कहा जा रहा है, a person has a chemical of rupees 25 per litre, ठीक है भाई, in what ratio should water be mixed to the chemical so that the after selling the mixture in rupees इतना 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 इतना। आप ये बताओ जो केमिकल है उसके पास उसके दो वेराइटी आपके दिमाग में आ गई, आपके दिमाग में दो वेराइटी आई, क्या क्या? एक लिक्विड है आपका केमिकल, दूसरा वाला है वाटर। पहला वाला केमिकल जिसकी कॉस्ट लगेगी, दूसरा वाला वाटर। अब ये बताओ इन्हीं दो को मिला रहे हो ना आप, बस यही फोकस करो किन दो को आप मिला रहे हैं। तो आपने मिलाया है केमिकल को वाटर से, केमिकल की कीमत कितनी है 25 रुपए भाई, केमिकल की कीमत कितनी है मेरे भाई 25 रुपए। अच्छा पानी की कीमत कितनी है, तो आपने कहा भाई जीरो रुपए है। ये मत कहना बिस्लेरी की वाटर मिला, मिला रहे हो बीस रुपए वाली, नहीं, पानी दूसरे वाले को हम क्या मान के चल रहे हैं, ये हमारा केमिकल है, यहाँ पे लिख दे रहे हैं हमारा ये केमिकल और ये हमने कह दिया वाटर, ठीक है। अब इनको आप मिला रहे हैं तो मिला करके आप बेच दिया। अब ये बताओ कि यहां पे हम क्या लिखें, जल्दी बता दो क्या लिखें यहां पे, फटाक से बोलो। कहा गया है कि 20 रुपए प्रति लीटर बेचने में, तो क्या यहां पे हम 20 लिखें और 20 लिख के कर दें गलत, ऐसा करें क्या? 20 मत लिखना, क्यों मत लिखना, क्योंकि आपको पता, देखो mixture को मिला करके mixture बना तो mixture को 20 रुपए में बेचा जा रहा है, आपको ये सेलिंग प्राइस दे रखी है और आपने यहां पे क्या लिखा है, यहां पे लिखा है आपने कॉस्ट प्राइस। तो अगर आपने ऊपर कॉस्ट प्राइस लिखा है तो आप सेलिंग प्राइस 20 रुपए नहीं लिख सकते। आपसे बोला गया ना कि भाई mixture को जो है इतने में बेचा जा रहा है, so that the selling of the mixture in rupees twenty, पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट होता है। तो mixture के सेलिंग प्राइस आपको दे रखी है दोस्तों कितने के बराबर, 20 रुपए के बराबर, और प्रॉफिट परसेंटेज आपको दिया गया है 25% का। तो अब आप कॉस्ट प्राइस मुझे बताएं तो 25% की हेल्प से आप 1/4 लिखेंगे, 25% की हेल्प से आप लिखेंगे 1/4, जहां पे सीपी कितनी है दोस्तों 4, सीपी कितनी 4 और एसपी कितनी 5। एसपी कितनी दोस्तों 5। आप ऐसे देखो सिंपल सी बात है यार कि अगर कभी भी 25% का प्रॉफिट अगर आपको बोला जा रहा है तो 25% का मतलब 1/4 होता है। देखो अभी प्रॉफिट लॉस नहीं आपके सामने पढ़ाया है तो थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करना। 25% का मतलब 1/4 होता है, तो इसका मतलब 4 में कोई चीज खरीदी गई तो वही चीज आपकी 5 रुपए में बेच दी गई, यही होता है 25% का मतलब। और इस 5 की वैल्यू क्वेश्चन ने बताई 20 रुपए, तो 4 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 16 रुपए। हमें सीपी मिल गई 16, हमें इस 16 रुपए का काम था। अब आप यहाँ पे चीजों को अप्लाई कर सकते हो, 25 में 16 घटा दो 9, 16 में 0 घटा दो 16, यानी आप कह सकते हो 16:9 में मिलाया गया, ऑप्शन नंबर सी।
एक छोटा सा बस अलग सा काम करना था आपको कि आप सबसे पहले दोस्तों इसी प्रॉफिट परसेंटेज और सेलिंग प्राइस की हेल्प से, प्रॉफिट परसेंटेज और सेलिंग प्राइस की हेल्प से मेरे दोस्तों आप निकाल लें क्या, आप निकाल लें कॉस्ट प्राइस। आई होप कि इतनी कहानी भी क्लियर हो चुकी होगी, चीजें समझ आई हो तो एक बार यार सारे लोग लाइक जरूर ठोकना, क्योंकि Alligation को पूरा हम आपके सामने जीरो से लेकर के आपके सामने ले चले और यहां तक आप पहुंच चुके हो, ठीक है। और भी मिसलेनियस प्रॉब्लम, रैंडम प्रॉब्लम कल की जाएगी, ये बात ध्यान रखिएगा। लेकिन एक बार सारे लोग तो दिल से लाइक ठोको यार, ओके। चलो ये आपके सामने क्वेश्चन और इस क्वेश्चन का जवाब आप देंगे कहां पे, कमेंट बॉक्स में आप लोग इस क्वेश्चन का जवाब देंगे, ठीक है। आप इसका जवाब देंगे कमेंट बॉक्स में। इसके अलावा हमने आपके सामने इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, फिर से आपको हम बता दें, रिमाइंडर इस बात का ध्यान रखना, थोड़ा सा याद दिला दें। आज है 27 अप्रैल, ठीक है, सोमवार का दिन। अभी से शाम 5 बजे से टाइमिंग दिखी है ना, टाइमिंग लिखी है शाम 5 से 6:30, 5 बजे से उद्घाटन होगा, पहली क्लास शुरुआत होगी दक्ष बैच की, ठीक है भाई, जो कि पहली बार ऐसा बैच लॉन्च किया गया जिसमें प्रीलिम्स प्लस मेंस को एक साथ कवर किया जा रहा है। ऐसा बैच जिसमें कि 102 घंटे की टोटल क्लासेस आपको दी जा रही हैं, साथ ही साथ आपको प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस मटेरियल, स्टडी मटेरियल, अगर आप सेशन मिस करते हो तो रिकॉर्डेड लेक्चर, ये सारी की सारी चीजें प्रोवाइड की जा रही हैं। तो 12 बजे के पहले पहले आप सारे लोग इस बैच में एनरोल करा लें दोस्तों, ठीक है। और साथ ही साथ हम आपको बता दें, अप्लाई करना Y179, ये कूपन कोड अप्लाई करोगे, adda247 ऐप से ही आपको एनरोल कराना है। इससे कराओगे तो आपको 35% का ऑफ मिलेगा और इस ऑफ के माध्यम से आप इस बैच को 519 में एनरोल करा सकते हैं। तो उम्मीद करेंगे आप सबका इंतजार रहेगा, सब लोगों से मुलाकात होगी शाम 5 बजे, ठीक है भाई, ओके। तो बस ठीक है, खुश रहें आप सारे लोग, ख्याल रखें अपना, मिलते हैं आपको शाम 5 बजे, ठीक है। So bye bye, take care, have a good day, thank you my dear friends, thank you.